हो, परीत हो, जिन हो, जो भी बलाइयात हो, सारी बलाइयत का हल सरकार ghas wale baba है। मैं इसलिए लोगों से ये कहता हूँ कि जो सारे ज़माने में फैज़ कहीं नहीं पाता, जो सारे ज़माने में फैज़ कहीं नहीं पाता, वो दरे खाक उठा ले जाए मेरे गाजी के आस्थाने से। तो ये मेरा यकीन है कि खाक भी उठा के ले जाए तो फैज़ का ज़रिया है उसके लिए।
मतलब 2-3 दरगाह गई मैं, तो मुझे मतलब ऐसा कुछ महसूस मालूम नहीं पड़ा। इधर आई तो मुझे औलाद दी है मेरी बेटी को, लड़का हो गया, 2 साल का है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद मुकीम शेख और इस वक्त हम मौजूद हैं मुंबई की सरज़मी पर माहुल गांव में। और माहुल गांव में एक बहुत ही करामाती दरगाह शरीफ है और उस दरगाह शरीफ का उर्स का आगाज़ हो चुका है। ऐसे में हम यहाँ के जो जिम्मेदार हैं उनसे मिलेंगे और जानकारी लेंगे। हज़रत, आपका क्या नाम है
मेरा नाम सूफ़ी जमाल शाह कादरी।
और आप ये ghas wale baba dargah पर कौन सी खिदमत को अंजाम दे रहे हैं?
मैं यहाँ का दरगाह का अध्यक्ष होने के नाते यहाँ पर जो भी काम है, सरकार में ग़ुलामी करता हूँ। काम क्या देते हैं, काम क्या करते हैं, ग़ुलामी करते हैं सरकार की, उस खिदमत का फल पाते हैं और उस दुआओं के सदक़े में लोगों को भी फैज़ पहुँचाते हैं।
जैसा कि आज उर्स का आगाज़ हुआ तो आज पहले दिन कौन कौन से कार्यक्रम हुए?
आज सरकार हज़रत सैयद गाजी मलंग शाह कादरी उर्फ ghas wale baba का उर्स आगाज़ हुआ। 27 तारीख से ये उर्स 7 तारीख तक चलेगा। तो आज सबसे पहला निशान पेशी हुई 6:10 को। उसके बाद अभी कल गुस्ल का प्रोग्राम है, कल जन्नती दरवाज़ा भी खुलेगा। ये प्रोग्राम 7 तारीख तक चलते रहेगा।
मतलब यहाँ पर भी जन्नती दरवाज़ा है।
बेशक है,
अच्छा, जैसा कि जब डॉक्टर के पास लोग जा जाकर थक जाते हैं और उन्हें शिफा नहीं मिलती है तो डॉक्टर भी कहता है कि अब तो इसे दुआ बचा सकती है।
बेशक।
तो ऐसे में बाबा जी के दरगाह पर किस तरह के मरीज आते हैं?
यहाँ पर हर चीज़ के मरीज़ है, दिल से लेकर, ज़मीन से लेकर, घर से लेकर, दार तक लेकर। और एक सारी परेशानी की दवा ये सरकार लोग है, वली अल्लाह का दर है। क्योंकि जो हमारे पे जब बलाओं में हम मुब्तला हो जाए तो हमारी बला कोई खाने वाला नहीं होता। ये बलाए नोज़ का दर है, ये बला खाने वाला दर है। जो भी लोग आते हैं यहाँ, निगाहों का खेल है, नज़र का खेल है, फैज़ान का दरिया बह रहा है, यहाँ पर आते ही फैज़ हासिल होता है और हर आफत बलाएँ, 70 बलाएँ दूर होती है। ये मेरा यकीन है, लोगों का यकीन हो या ना हो, लेकिन जो यहाँ आते हैं उनको भी यकीन है कि हमें रूहानियत का इलाज है, यहाँ आना ही फैज़ का दरिया है।
बाबा जी का पूरा नाम क्या है?
हज़रत सैयद गाजी मलंग शाह कादरी उर्फ ghas wale baba। Ghas wale baba इस नाम से कहा जाता था कि ये दरगाह घास के जगह में मौजूद था, इसलिए ghas wale baba के लोग नाम से जाना करते हैं।
और सरकार का दरोजा तो काफ़ी बरसों से, हम पैदे भी नहीं हुए थे, हमारे बाप भी नहीं पैदा हुए थे, उस ज़माने से ये पाँव पीर दरगाह है।
तो जैसा कि भूत प्रेत जिन जिन्ना से जो पीड़ित व्यक्ति होते हैं, जिसको तो साइंस अंधविश्वास मानता है, लेकिन जिसके ऊपर घर में किसी के ऊपर पड़ता है उसी को तकलीफ पता चलती है।
जी जी,
कि
बेशक बेशक। मेरा इतना कहना है कि जो यहाँ पर आए हैं, भूत हो, परीत हो, जिन हो, जो भी बलाइयात हो, सारी बलाइयत का हल सरकार ghas wale baba है। मैं इसलिए लोगों से ये कहता हूँ कि जो सारे ज़माने में फैज़ कहीं नहीं पाता, जो सारे ज़माने में फैज़ कहीं नहीं पाता, वो दरे खाक उठा ले जाए मेरे गाजी के आस्थाने से। तो ये मेरा यकीन है कि खाक भी उठा के ले जाए तो फैज़ का दरिया है उसके लिए।
जैसा कि मुंबई भारत की आर्थिक राजधानी है और यहाँ पर हिंदुस्तानी दुनिया के कोने कोने से लोग यहाँ पर आते हैं, तो जो लोग मुंबई के बाहर से आ रहे हैं उनको ghas wale baba के मज़ार शरीफ पे आना है तो वो कैसे आ सकते हैं?
सरकार हज़रत सैयद गाजी मलंग शाह कादरी ghas wale baba में आने के लिए chembur है, कुरला है, वीटी है, दादर है, हर तरफ से chembur में आने का जगह है। आज तो नेट का दौर है, लोकेशन मारते ghas wale baba बता दिया जाता है chembur mahul गांव में कहाँ पे दरगाह है। और ऐसा तो करम है अल्लाह पाक का कि झारखंड हो, दिल्ली हो, कलकत्ता हो, यूपी हो, हर जगह ghas wale baba का नाम है। मैं जहाँ भी जाता हूँ इनकी दुआओं के सदक़े में मुझे उतनी इज्जत मिलती है कि ghas wale baba के गुलाम आ गए। तो गुलाम को इतनी इज्जत मिलती है तो आने वाले को भी यहाँ पर उतनी इज्जत मिलेगी, इतना मेरा यकीन है।
आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे?
मैं आवाम को यही पैगाम देना चाहूँगा कि आज की जो रात है मुबारक रात है। मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी अपने दिल से, खुलूस से, मोहब्बत से सरकार में खिदमत करें। जो मुझे खिदमत मिली है मेरी माँ की दुआओं के सदक़े में, मेरे भी आस औलाद खुशहाल है इनकी खिदमतों में। तो मैं यही देना चाहूँगा खिदमत लोगों को कि आप लोग भी दिल खोल कर यहाँ पर ताउन करें। आपके सामने देख रहे हैं मैं कितनी परेशानियों का मुब्तला कर रहा हूँ, परेशानी में मुब्तला हूँ। मैं पानी से परेशान हूँ, बाथरूम से परेशान हूँ, यहाँ लोगों की सेवा में रहता हूँ। अगर इसी तरह लोग भी दिल खोल कर यहाँ पर हिस्सा ले तो मैं जानता हूँ कि इनके घर की क्या, इनके आसपास की भी 70 बलाएं दूर हो जाएंगी इंशाअल्लाह।
दोस्तों, जैसा कि यहाँ के जिम्मेदार हजरात ने बाबा के बारे में पूरी जानकारी दी है, अगर आप यहाँ पर आना चाहते हो तो कैसा आप आ सकते हो, उसका हमने आपको उसका लोकेशन भी हमने दे दिया है। आप उस लोकेशन गूगल मैप के ज़रिए भी आ सकते हैं। दोस्तों, अल्लाह के वलियों के मज़ार शरीफ पे बहुत ही शिफा मिलती है। आप हर जगह से परेशान हो जाते हैं तो यहाँ पर आने के बाद शिफा मिलती है। आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो परेशान लोग हैं वो यहाँ पर आ सके।